हाय एवरीवन, मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ adda247 पर। अगर आप ग्रेजुएट हैं, अब अभी आप रिसेंटली ग्रेजुएट हुए हैं या फिर आप ऑलरेडी ग्रेजुएट हैं और किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए इस साल एक गोल्डन, एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आई है जो कि दी है यूपीएससी ने। ईपीएफओ जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसका एक फॉर्म आप सभी को I am sure पता होगा, पीए का जो है यहाँ पर फॉर्म निकला है। ये कैसे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और क्या आपको ये फॉर्म भरना चाहिए? अब I am sure अगर आप ये सेशन ले रहे हैं तो आप किसी ना किसी इन दो कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे। या तो आपने अभी अभी कॉलेज अपना पास आउट किया होगा, अभी अभी आपकी ग्रेजुएशन पूरी हुई होगी, या फिर ऑलरेडी आप किसी और बैंकिंग एग्जाम की, एसएससी की या किसी भी और दूसरे एग्जाम की, हो सकता है यूपीएससी के ही किसी पेपर की तैयारी कर रहे हों। अगर आप इन किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आज का सेशन आपके लिए है, आप ध्यान से सुनिएगा। इस एग्जाम के बारे में मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाली हूँ। adda247 आपको क्या प्रोवाइड कर रहा है इस एग्जाम की तैयारी के लिए, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। मेरा नाम पिंकी है, करंट अफेयर्स की क्लासेस मैं आपकी लेती हूँ। यहाँ पर आ, शुरू करने से पहले सेशन एक बार आप फटाफट अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि अब जब तक ये एग्ज़ाम नहीं हो जाता हम फ्री में बहुत सारी क्लासेस आपकी यूट्यूब पर लेकर आएंगे, उसके लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ऑल्सो adda247 का ऐप भी डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ भी हम डेली बहुत सारे एमसीक्यूज डालते हैं जो आप फ्री में प्रैक्टिस कर सकते हैं। शुरू करते हैं हम आज का सेशन। सेशन शुरू करने से पहले एक छोटी सी इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको देना चाहती हूँ, जो कि अगर आपको मुझसे जुड़ना है तो मैं अपना अपना टेलीग्राम यहाँ पर आपको बताना चाहती हूँ। मेरा टेलीग्राम जब आपको पता चल जाएगा तो यहाँ पर आपके लिए आसानी हो जाएगी कि अगर आपको कोई भी डाउट है, ठीक है, किसी भी पेपर को लेकर कुछ भी आपको पूछना है, करंट अफेयर को लेकर आपको कुछ भी पूछना है, तो वहाँ पर आप मुझसे आसानी से पूछ सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम है। जब आप टेलीग्राम में जाके ये टाइप करेंगे P I N K Y Pinky C A यानी करंट अफेयर्स adda247, ये जब आप टाइप करेंगे दस हज़ार के आसपास इसमें लोग हैं। ये वाला टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए। मैं आपकी यहाँ पर सारी क्वेरीज हैंडल करती हूँ, आप यहाँ पर मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। चलिए अब वापस आते हैं, क्या है ये अपॉर्चुनिटी। I am sure आपने नोटिफिकेशन देख लिया होगा, जहां पर आपकी यहाँ पर अलग अलग वैकेंसीज पीए के लिए यहाँ पर वैकेंसीज हैं, आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए जिसमें आपकी 132 सीट है, E W S 832, O B C 87, S C 48, S T 24। आप अकॉर्डिंगली अपना जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या आपका कैटेगरी है, उसी हिसाब से आप अपनी यहाँ पर ये देख सकते हैं। ठीक है जी, सेवेंथ पे स्केल के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर दिया जाएगा जो आपका पे होगा। 30 ईयर आपकी एज है, यहाँ पर आप 30 साल आपकी जो है एक लिमिट दी हुई है, 30 साल। I am sure अगर आप अगर आप अभी कॉलेज ग्रेजुएट हुए हैं तो आपके पास अच्छा खासा भी टाइम है। अगर आप किसी रिजर्वेशन से बिलोंग करते हैं तो और भी आपको रिलैक्सेशन एज में मिल जाएगा। जैसे ओबीसी में आपको 3 साल का एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन मिलता है, एससी एसटी में आपको 5 साल और मिलता है, और अगर आप पीडब्ल्यूबीडी से हैं तो फिर आपको 10 साल और एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन मिल जाता है। जैसा कि मैंने बोला, आपको सिर्फ ग्रेजुएट होना है। देखिए आजकल बहुत कम ऐसे एग्जाम होते हैं। अगर मैं बात करूँ, अभी रिसेंटली सेबी का भी फॉर्म निकला है, ईपीएफओ के आसपास ही सेबी भी निकला है, बट उसमें हमें मास्टर्स चाहिए और अगर बैचलर्स मांगी भी हुई है तो उसमें बहुत स्पेसिफिक एरियाज़ हैं जहाँ पर आपको मास्टर्स, जहाँ पर आपकी बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, तो वो बहुत कम लोगों की मिलती है। ऐसे मौके बहुत कम आते हैं जहाँ पर हमें सिर्फ एक डिग्री मांगी हो कि जी आप ग्रेजुएट होने चाहिए किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, कॉलेज से अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपको भरना चाहिए। अब एक और रीज़न है इस चीज़ का, इस इस फॉर्म का भरने का। जब भी आप किसी एग्ज़ाम के बीच में कंफ्यूज होते हो कि मैं ऑलरेडी किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हूँ, देखिए I am sure आपके यहाँ पर आप दो कैटेगरी के स्टूडेंट होंगे जिसने अभी अभी या तो कॉलेज पास आउट किया होगा, ठीक है, और वो सोच ही रहा होगा कि क्या मुझे पेपर, कौन सा पेपर अभी देना चाहिए, है ना। या फिर ऑलरेडी एक बच्चा है जो या तो किसी बैंक के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, किसी एसएससी के पेपर की तैयारी कर रहा है, रेगुलेटरी भी बैंक में ही आ जाता है, रेगुलेटरी जैसे आरबीआई, नाबार्ड वगैरह की आप तैयारी कर रहे हैं, सेबी वगैरह की आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप भी कंफ्यूज होंगे कि ईपीएफओ भी साथ के साथ हमें देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ठीक है। दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए मैं एक तरीका बताती हूँ। सबसे पहले आप अगर कॉलेज पास आउट हैं तो आप थोड़ा सा सोच, थोड़ा सा बैठिए, ये सोचिए कि आपको एग्जैक्टली चाहिए क्या, कौन से फील्ड में आपको जाना है, ये तो आपको सोचना पड़ेगा, है ना। लाइक लाइक फॉर एग्जांपल आपको यूपीएससी के ही सारे एग्जाम्स देने हैं, ठीक है, चाहे वो ईपीएफओ हो या और भी जितने भी एग्जाम्स हैं, तो ये तो आपके लिए परफेक्ट मौका है। और पेपर भी जुलाई में है, यानी हमारे पास उतना समय भी है कि हम अगर आज भी पढ़ना शुरू करें तो हम आराम से सिलेबस पूरा कर लेंगे, एमसीक्यूज प्रैक्टिस कर लेंगे और हम ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो आज ही आपसे आज ही आप इसकी तैयारी शुरू कर दीजिएगा। कैसे कैसे पढ़ना है, कहाँ कहाँ से पढ़ना है, क्या क्या हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, वो मैं अभी सेशन के एंड में आपको बता दूंगी। बट अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो ऑलरेडी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बैंक, एसएससी, रेगुलेटरी, यूपीएससी, किसी की भी तैयारी कर रहे हैं, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले सिलेबस को खोलना है, ठीक है। जो हमारा epfo PA का जो सिलेबस दिया हुआ है और जो आप ऑलरेडी जिस पेपर की तैयारी कर रहे हैं, दोनों सिलेबस को अपने टेबल के सामने रख दीजिएगा और दोनों में सिमिलैरिटी ढूंढने की कोशिश कीजिएगा कि अच्छा इसमें भी रीजनिंग है, इसमें भी रीजनिंग है, इसमें भी करंट अफेयर्स है, इसमें भी करंट अफेयर्स है, इसमें भी इकोनॉमिक्स पढ़ना है, इसमें भी इकोनॉमिक्स पढ़ना है। इस तरीके की सिमिलैरिटीज ढूंढिएगा और उसके बाद डिफरेंसेस ढूंढिएगा कि अच्छा इसमें मेरे को अलग से, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आप सेबी दे रहे हो, मान लीजिए अच्छा इसमें मुझे कॉस्टिंग पढ़ना है, अकाउंटेंसी पढ़ना है, ईपीएफओ में वो नहीं पढ़ना है। तो सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस एक पेज पे लिख लीजिए कि ये सिमिलर चीज़ें हैं जो मैं दूसरा एग्जाम दे रहा हूँ उसके उसमें जो पढ़नी है और ये डिफरेंट चीज़ें हैं, ठीक है। उससे आपको क्लैरिटी हो जाएगी और उससे क्या होगा कि जो सिमिलर चीज़ें हैं उन पे आपको कम ध्यान देना पड़ेगा, बस आपको जो डिफरेंट चीज़ें हैं जो आप किसी और एग्जाम में भी पढ़ना है आपको उस पर थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। ऑल्सो एक और चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि बैंक का एग्जाम और यूपीएससी के एग्जाम का क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा अलग हो सकता है, ठीक है, क्वेश्चन का फॉर्मेट थोड़ा सा अलग हो सकता है। उसके लिए हम कुछ एमसीक्यूज जो है वो प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे। जिस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसके एमसीक्यूज़ भी आपको प्रैक्टिस करने हैं और जो UPSC EPFO के भी एमसीक्यूज़ आपको प्रैक्टिस करने हैं, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि कितना डिफरेंट कितना डिफरेंस होता है दोनों के एमसीक्यूज़ में, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। सो ये बैठकर थोड़ा सा एनालिसिस आपको करना पड़ेगा। और जैसा कि मैंने बोला, एक एक चीज़ आपको ये एक और करनी है, this is the first thing, ये सिलेबस आपको करना है, दूसरा आपको एमसीक्यू देखना है, तीसरा आपको डेट्स मैच करनी है, यानी आपको ये काउंट करना है कि मेरे पास कितने दिन है। जैसे आप आरबीआई की तैयारी कर रहे हैं या आप किसी एसएससी के पेपर की तैयारी कर रहे हैं, वो पेपर आपका मान लीजिए है अगस्त में, ठीक है, वो पेपर आपका है अगस्त में और आपका ये जो ईपीएफओ है वो है जुलाई में, ठीक है। सो आपको क्या करना है कि कितने महीने मेरे एक पेपर को रहते हैं, कितने महीने मेरे दूसरे पेपर को रहते हैं, वो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। अभी हमारा मार्च चल रहा है तो चलो मार्च हम मैं हटा भी दूं तो अप्रैल, मई, जून, ठीक है, यही तीन लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास तीन महीने हैं, जुलाई अगस्त यहाँ पर मेरे पास पाँच महीने हैं, ठीक है। सो मैं क्या करूँगी, मैं पहले इस वाले पेपर पर ज़्यादा फोकस करूँगी क्योंकि एक बार ये क्लियर हो जाता है तो मेरे पास दो महीने और होंगे उस पेपर को क्लियर करने के लिए, ठीक है। सो इस तरीके से आप अपना एक स्केड्यूल बनाइए, आप आराम से बैठ के चीज़ों को लिखिए, परखिए, थोड़ा सा सिलेबस को अच्छे से जांचिए, क्वेश्चंस को अच्छे से जांचिए कि कितनी सिमिलैरिटी है, कितना डिफरेंट है, कौन-कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो सेम भी हैं और डिफरेंट भी हैं, ठीक है। और उससे सिलेबस से बेहतर जो है कोई भी आ, हमारा सोर्स नहीं हो सकता जिससे हम ये जांच सकते हैं। तो ये आपका तरीका होने वाला है। और मैं तो डेफिनेटली बोलूँगी जिस तरीके से आ, हमारे आ, आ, देश में अभी एम्प्लॉयमेंट का जो एक प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि अगर आप ऑलरेडी किसी पेपर की तैयारी कर भी रहे हैं ना और दूसरा फॉर्म निकल आता है मान लीजिए अचानक से, और उस फॉर्म में पचास परसेंट आपका सेम सिलेबस है, फिफ्टी परसेंट आप जिस भी मान लीजिए बैंक की या एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, बैंक की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और आपका जो ईपीएफओ है या कोई भी और एग्जाम आ गया वो पचास परसेंट सिमिलर है आपके उस पेपर से जो आप ऑलरेडी जिसकी तैयारी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आपको ये वाला पेपर जो नया फॉर्म आता है वो ज़रूर देना चाहिए क्योंकि पचास परसेंट तो तैयारी आपकी ऑलरेडी हो रखी है, आपको एक्स्ट्रा थोड़ी सी पचास परसेंट करनी है जो आपको ज़रूर करनी चाहिए। आखिरकार बहुत बहुत बड़ी बात है, एक जॉब की आपकी बात है जो I am sure आपको इस टाइम पे सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, वो इंडिपेंडेंसी की हमें सबको ज़रूरत होती है। सो ये आपको ध्यान रखना है कि दोनों ही कैटेगरीज के लिए आपको क्या तरीका अपनाना है। इस तरीके से अगर आप करेंगे तो बहुत ही आसान होगा। अब ईपीएफओ की क्यों हम क्योंकि हम बात कर रहे हैं तो हम उसी की एक बार फटाफट बात कर लेते हैं कि क्या-क्या जो है हमारा इसमें syllabus होता है या कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं जो हमें पढ़ने होते हैं। I am sure ये आपको डेट्स वगैरह पता होंगी कब से कब तक जो है यहाँ पर फॉर्म भरा जाना है। अगर नहीं पता, ये पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी, आप वहां से आराम से तसल्ली से बैठ के इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ पर जिस चीज़ की अब बात यहाँ पर करना चाहती हूँ वो ये है, सिलेबस या एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। सिलेबस और एग्जाम पैटर्न, अगर एग्जाम पैटर्न या एग्जाम की बात करें तो दो, आ, दो घंटे का हमारा पेपर होगा। जनरली यूपीएससी के जितने भी पेपर होते हैं दो घंटे के होते हैं, ऑफलाइन होते हैं, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग होती है। ये कॉमन कॉमन सा ही पैटर्न होता है सारे यूपीएससी के एग्जाम में। ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, यानी एमसीक्यू होंगे जिसमें चार ऑप्शन होंगे, उसमें से एक आपको सही करना होगा। हिंदी और इंग्लिश में आपको जो है यहाँ पर दोनों ही आ, मीडियम आपका आ, मिल जाता है। ऑफकोर्स इंग्लिश के जो इंग्लिश लैंग्वेज के जो क्वेश्चंस हैं वो तो इंग्लिश में ही मिलेंगे। चलिए सब्जेक्ट्स देख लेते हैं। सबसे पहले इंग्लिश लैंग्वेज, जिसके अगर आप ऑलरेडी किसी भी बैंक की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप वहां पर इंग्लिश ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, इंग्लिश के सवाल भी आसान आते हैं, तो ये वाला जो सब्जेक्ट है वो ज़्यादा बड़ी समस्या आपके लिए नहीं होने वाला है। आपकी तैयारी कहीं ना कहीं इंग्लिश की पहले से ही है। बात कर लेते हैं उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, जिसमें आपको मैथ्स प्रैक्टिस करना होता है। अगेन अगर आप किसी एसएससी, बैंक, रेगुलेटरी किसी की भी तैयारी कर रहे हैं, सब में ही क्वांट और रीजनिंग आता है। कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी रीजनिंग के, के साथ ही आजकल कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी पूछने लगे हैं, तो इन दोनों की भी कहीं ना कहीं आपको प्रैक्टिस होती है। देखना सिर्फ ये है आपको कि ईपीएफओ में कैसे सवाल आ रहे हैं, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं वो कितना अलग है ईपीएफओ से, और उस हिसाब से थोड़ा सा ढलना है। बाकी बेस आपका बना हुआ है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अगर आप कॉलेज से अभी अभी पास आउट हुए हैं तो भी ये अच्छी बात इसीलिए है क्योंकि बहुत डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है ये, बहुत डिफिकल्ट सवाल नहीं आने वाले हैं इससे। ठीक है, अगर आपको एक अंदाज़ा लेना है पीए के कैसे पेपर आते हैं, एक तो हम करवा देंगे उसको यूट्यूब पर, ठीक है, यूट्यूब पर इसी चैनल पर जहां पर आप ये सेशन देख रहे हैं, मंडे से हम सारे ही टीचर्स जो हैं फ्री में सेशंस लेकर आने वाले हैं प्रैक्टिस सेट के नाम से। अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग प्रैक्टिस सेट जो है आपको देखने को मिलेंगे, जहां पर आपको क्वेश्चंस करवा दिए जाएंगे, जिससे आपको एक अंदाजा भी हो जाएगा कि किस लेवल के सवाल पूछे जा रहे हैं। अब जनरल अवेयरनेस की बात करते हैं, ये है मेरा सब्जेक्ट। ठीक है, मैं आपको यहाँ पर करंट अफेयर्स बेसिकली करवाने वाली हूँ। देखिए जनरल अवेयरनेस ना, जनरल अवेयरनेस का जनरल अवेयरनेस का कभी भी कोई भी जो एग्ज़ाम जो ऑर्गेनाइजेशन होती है वो कभी भी खुल के मतलब नहीं बताती है, कभी भी डिटेल्ड हमारा सिलेबस नहीं दिया जाता है। बट क्योंकि हमने इतने सारे एग्जाम्स देख लिए हैं, क्वेश्चन पेपर देख लिए हैं, तो हमें पता है जनरल अवेयरनेस जो है हमेशा करंट अफेयर ओरिएंटेड होती है, यानी करंट में जो चीज़ें चल रही हैं वो ही आती हैं। अब करंट में किसी भी एरिया से हो सकता है, करंट में हो सकता है आपका कोई इंटरनेशनल रिलेशन कुछ चल रहा हो, जैसे अभी मान लीजिए इंडिया और यूरोप ने, यूरोपियन यूनियन ने एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन किया है, उसके बारे में एक सवाल पूछ लिया जाए। ठीक है, उसके अलावा आपका गवर्नमेंट स्कीम, कोई भी इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम चल रही हो वहाँ से कोई भी आपका सवाल पूछा जा सकता है। कोई भी रिपोर्ट एंड इंडाइसेस आपके पूछे जा सकते हैं, कोई भी रिपोर्ट्स एंड इंडेक्सेस बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद नेशनल करंट अफेयर्स आपके पूछे जा सकते हैं, यानी हमारे देश में क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, उसके अलग अलग एंगल्स पूछे जा सकते हैं। उसका एक पॉलिटी वाला एंगल पूछा जा सकता है। अगर मैं इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है और जो आजकल चल भी रहा है इलेक्शन, तो इलेक्टोरल बॉन्ड पर कोई सवाल आ सकता है, इलेक्शंस पर कोई सवाल आ सकता है। इस तरीके से जो है यहाँ पर सवाल आ सकते हैं। उसके बाद ज्योग्राफी से रिलेटेड कोई भी सवाल आ सकता है, ठीक है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड सवाल आ सकते हैं, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड सवाल आ सकते हैं, नेशनल वाले यानी हमारे देश की इकोनॉमी से रिलेटेड सवाल आ सकते हैं, हमारे देश की ज्योग्राफी, हमारे देश का एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट हमारा इंटरनेशनल रिलेशन के कॉन्टेक्स्ट में भी हो सकता है, जैसे सी ओ पी 28 की मीटिंग हुई, नेक्स्ट मीटिंग जो पिछली वाली मीटिंग हुई थी C O P 27, C O P 26, इस तरीके से सवाल आ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पूरा करंट अफेयर्स में जो जितनी भी सारी चीज़ें होंगी। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो मैं आपको यहाँ पर करवाने वाली हूँ, ठीक है। करंट अफेयर्स मैं आपको एक मंथली मैगजीन देने वाली हूँ, जहाँ पर हर महीने का करंट अफेयर उस मैगजीन में मैं आपको डाल देने वाली हूँ। ये सारी ही चीज़ें वहाँ पर होंगी, ठीक है। जनरल अवेयरनेस के साथ साथ मैं आपको सोसाइटी भी कराने वाली हूँ, थोड़े सोशल जस्टिस वाले और सोसाइटी और डेवलपमेंट वाले सवाल भी आते हैं तो वो भी मैं इंक्लूड करवाऊंगी। उसमें मेजरली गवर्नमेंट स्कीम्स हम करते हैं, गवर्नमेंट सरकार के जितने भी इनिशिएटिव्स रहते हैं, सरकार की जितनी भी नई चीज़ें रहती हैं, वो सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, ये मैं आपको करवाने वाली हूँ। उसके साथ साथ इकोनॉमिक्स भी मैं ही आपको पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। सो इकोनॉमिक्स हो गया, करंट अफेयर हो गया, बट अच्छी बात पता है क्या है, करंट अफेयर एक इतना बड़ा सर्कल है, ये जो जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी हैं ना, ये सारी चीज़ें ट्रस्ट मी करंट अफेयर्स के अंदर ही आ जाएंगी। अगर आपको आपने मेरी वो सिर्फ एक मंथली मैगजीन पढ़ ली तो उसी में ये सारी चीज़ें आपकी इंक्लूड हो जाएंगी करंट पर्सपेक्टिव से, ठीक है। सो आपको सिर्फ एक वो मंथली मैगजीन पढ़नी है, हर महीने की एक एक मैगजीन मैं आपको दे दूंगी, सिर्फ उसको पढ़ना है, उसी को रिवाइज करना है और कुछ नहीं करना है आपको जनरल अवेयरनेस के लिए, ठीक है। अब मैं आपको दो तीन चीज़ें यहाँ पर बता देना चाहती हूँ कि अड्डा 20 हम लोग आपको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं। एक तो यूट्यूब पे हम लोग जो आपको फ्री फ्री में सेशंस देने वाले हैं वो मंडे से शुरू हो जाएंगे, अलग अलग टीचर्स के अलग अलग दिन पर आएंगे। जैसे मैं आपका यहाँ पर ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे यानी ऑल्टरनेट डेज पे सेशंस लेने वाली हूँ। एक एक घंटे का सेशन होगा, दो से तीन बजे मैं ये क्लास लेने वाली हूँ, लाइव क्लास मैं लूँगी यहाँ पर, ताकि आप अपने डाउट भी मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको थियोरी भी पढ़ाऊंगी, बहुत सारे एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस करवाऊंगी, ठीक है। बट जो मैंने मंथली मैगजीन की बात की है वो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो आपको मिलेगी पेड क्लासेस में। पेड क्लासेस कहाँ पर हैं ये भी हम मैं आपको दिखा देती हूँ। आपको जाना है adda247 के ऐप पर। सबसे पहले ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप के बहुत सारे फ़ायदे हैं, सारे लेक्चर्स वहीं मिल जाते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आप फ्री में प्रैक्टिस कर सकते हो और किसी भी चीज़ में एनरोल करना हो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा।
रेगुलेटरी बॉडीज़ पे क्लिक कर दीजिएगा, UPSC EPFO पर क्लिक कर दीजिएगा। ये बैच आपको यहाँ पर दिखेगा। हम पांच टीचर्स हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के आपको दिख रहा होगा। मैं यहाँ पर हूँ, करंट अफेयर्स आपको करवाने वाली हूँ। बैच हमारा 28 मार्च से शुरू होने वाला है। मैं चाहती हूँ आप अभी से एनरोल कर लीजिए और यूट्यूब की क्लासेस ले लीजिए। लिमिटेड सीट्स हैं, क्योंकि फिर ऐसा ना हो कि आप जो है आपको आप यहाँ पर एनरोल ना कर पाएँ, राइट। इसमें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी आप वो सारी यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं। स्टडी प्लान भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। स्टडी प्लान का मतलब है कौन सा टीचर कब क्या पढ़ाने वाला है, वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सो, यहीं पर मैं आपको वो मंथली मैगजीन प्रोवाइड करूंगी जिससे बाहर आपको कुछ भी और नहीं पढ़ना है। इसमें एनरोल करने के लिए आपको एक स्पेशल कोड यूज़ करना पड़ेगा। वो स्पेशल कोड है Y six seven four. जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे आपको यहाँ पर टू टू डबल नाइन का ये पूरा कोर्स मिल जाएगा। वाई सिक्स सेवन फोर जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट तो मिलेगा ही, मेरा पर्सनल गाइडेंस भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है। कैसे वो मिलेगा आपको मेरे वो मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम से, ठीक है। मेरा टेलीग्राम मैं दोबारा से बता देती हूँ, मेरा टेलीग्राम चैनल है पिंकी सी ए यानी करंट अफेयर्स adda247, ठीक है। आप इसको ज्वाइन कर लीजिए और अगर आपके कोई और डाउट रहते हैं, ठीक है, कुछ प्रेपरेशन में किसी और तरीके से आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं इस टेलीग्राम पर। आज के लिए इतना ही। I hope session ने आपकी मदद की होगी। अगर कोई सवाल रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में भी आप मुझसे पूछ सकते हैं या मेरा टेलीग्राम तो है ही, आप मुझसे यहाँ ज़रूर जुड़िएगा। Thank you so much everyone, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।